हेलो दोस्तो आज मैं बताऊंगा मनोजदे के बारे में मनोजदे यूटूब में पूरे चाय हुए हैं क्योंकि मनोजदे बहुत ही बड़े यूटूबर बन चुके हैं मनोज दे का एक सपना था कि मैं एक बड़ा यूटुबर बनूंगा लेकिन वो बन चुके हैं और वो टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं मनोज दे का सपना पुरा होने के कगार में है मनोज दे पहली बाइक खरदे हैं जो की अपाची हैं जो उनका सपना था बाइक खरदने का जो वो खरिच चुके हैं और साथ में दूसरी नमबर पर उन्होंने एक स्कूटी भी खरदे हैं देख सकते हैं आप और तिसरी नंबर पर दोस्तों उन्होंने एक कार परचेच किये हैं कार बहुत ही सुन्दर है क्योंकि मुनवज देखो वाइट कलर का कार बहुत ही पसंद होते हैं उन्होंने बहुत सारे वीडियो में भी बताया था लेकिन आप देख पा रहे हैं कि माई न्यू कार एक सपना और पुरा हो गया आप देख रहे हैं सपना इनका तो धीरे धीरे पुरा ही हो रहा है और इनके साथ भी लोग सपोर्ट कर रहे हैं आप देख पा रहे होंगे कि मनोजदे केटियम चलाते हुए उनका दोस्त यनी केटियम खरदा था और उन्ही के केटियम को चलाते हुए उन्होंने बहुत ही अच्छा लगा और उन्होंने बताया कि ऐसे ही लगतार काम करते हो और देखा कि अब बलेट बलेट का भी सपना उ देखिए यह रहा मनोजदे का बुलेट आप तिसरी नमबर पर बात आती है कि वह कार 15 दिन में ही चलाने सिख लिया और कुछ दिन चलाने के बाद वह सकार को बेज दिया बेज दिने के बाद उन्होंने फिर से एक नया कार प्रचिच किया देख पा रहे हैं दोस्तों और उस कार का भी नजारा इसलिए मैं आपको बता दूँ कि उन्होंने बहुत सारे कार और बाइक का भी परचेच किया और उनका सपना धीरे-धीरे पुरा होने लगा अब उन्होंने एक न्यू कार परचेच करने वाले हैं वो की दिपावली के धंतिरस में लेकिन बता दूँ कि उस कार में क्या क्या है उनके बारे में बता दूँ कार का लेकिन यह कार उन्होंने पता नहीं बेचे नहीं होंगे फिर भी मैं बता दूँ यह कार अभी तक इसके पास है पर उन्होंने एक न्या कार परचेच करने के लिए सोचा है पर मैं बता दूँ वह कार कौन सी है यह रहा कार उन्होंने देखकर आया XUV7700 इस कार को देखकर आया है और बोला गया है कि वीडियो में कि मैं इस कार को धनतिरस में परचेच करूंगा पता नहीं आप देख पा रहे होंगे वीडियो आएगा तब तक बता दूँगा अधि आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी तो एक सस्क्राइब लाइक कर लीजिए तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नेट्स मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ जैहिन जै भारत